हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब हमेशा की तरह मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। दोस्तों, आज की video में मैंने आपके साथ शेयर किए हैं घर से चूहों को भगाने का एक ऐसा देसी और असरदार तरीका जिसका इस्तेमाल करके आप अपने घर से सारे चूहों को भगा सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और video में जान लेते हैं कि क्या है वो तरीका, इसको हम बनाएंगे कैसे, इसका हम इस्तेमाल कैसे करेंगे। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक ऐसा बर्तन ले ले जो आप खाने पीने के यूज़ में ना लेते हो। इसी के अंदर आपको लेना है गेहूं का आटा। दो से तीन चम्मच के करीब आप गेहूं का आटा ले लें। हम इसमें इस्तेमाल करेंगे कॉटन का। कॉटन की सहायता से आज हम चूहों को भगाएंगे। गेहूं के आटे में आपको क्या करना है, एक चम्मच के करीब चीनी मिला देना है। उसके बाद आपको इसी के अंदर मिलाना है आधा चम्मच के करीब देसी घी। देसी घी नहीं है तो आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल इसके अंदर डाल सकते हैं। इन सारे चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और जैसे आप रोटी के लिए डो रेडी करते हैं वैसे ही आपको इसका डो रेडी कर लेना है। और हाँ दोस्तों, आप ये video कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे पता चले मेरी video कहाँ तक पहुँची। आप चाहे तो गेहूं के आटे की जगह चावल का आटा, बेसन, मैदा, इनमें से आप कुछ भी ले सकते हैं। जब आपको लगे कि अच्छे से डो बन गया है तब आपको क्या करना है, इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से बॉल्स बनाकर रेडी कर लेना है। जितना आपको ज़रूरत है आप उस हिसाब से ये बॉल्स बनाकर तैयार कर लें। हमने यहाँ पर चार से पाँच बॉल्स बनाकर तैयार कर लिया है। अब इससे खाकर चूहा तो भगेगा नहीं, हमें एक छोटा सा काम और करना है। हमें क्या करना है, कोई एक प्लेट या बाउल पे आपको लेना है एक चम्मच के करीब डिटर्जेंट पाउडर, जो भी आप इस्तेमाल करते हो। यहाँ पर हमने एक चम्मच डिटर्जेंट पाउडर लिया है। उसके बाद हमें ज़रूरत होगी कॉटन की। थोड़ा सा कॉटन लेके आपको इसके छोटे-छोटे फवे बना लेने हैं। आप चाहे तो इस तरह से बना लें या फिर जो आप अपने घर में गोल रुई की बाती का इस्तेमाल करते हैं पूजा के लिए, आप उसका भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप चाहे तो इस तरह से बना लें या फिर इन बाती का इस्तेमाल कर लें, जो भी आपको आसान लगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने रुई से ही ऐसे चार से पाँच इस तरह से बना लिया है। इसको हम साइड में रखते हैं। हम लेंगे एक बाउल और इसके अंदर डालेंगे विनेगर। आप यहाँ पर नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों में से जो भी आपके पास है आप ले लें। लेकिन हम इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे, तो देखिए जो अभी हमने ये बॉल्स बनाए थे आटे का, आपको एक ये बॉल्स ले लेने हैं, अपनी हथेली पे रख कर हल्का सा प्रेस करना है। उसके बाद जैसे आप पूड़ी बनाते हैं ना, वैसे इसको पूड़ी का शेप दे देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो कॉटन है इसको लेके इसी विनेगर में या फिर नींबू के रस में आपको हल्का सा भिगा देना है। निचोड़ कर आपको इसी कॉटन को, ये जो डिटर्जेंट पाउडर है, अच्छे से इस कॉटन पे लगा लेना है।
उसके बाद इसी आटे के अंदर रख कर आपको अच्छे से स्टफ़ कर देना है। वैसे ही जैसे ही आप आलू के पराठे के लिए आलू स्टफ़ करते हैं ना, वैसे ही आपको इसमें स्टफ़ कर देना है। स्टफ़ करके आपको फिर से इसके बॉल्स बना लेने हैं। अब जितने बॉल्स की आपको ज़रूरत है आप उतने बॉल्स बनाकर तैयार कर लें। हमें इसी बॉल्स का इस्तेमाल करना है चूहा भगाने के लिए। जैसे भी जहाँ पर भी आपको लगता है कि चूहा बहुत ज़्यादा आता है, चाहे वो किचन हो, तो आप गैस चूल्हे के नीचे आप एक ये बॉल्स रख दें। स्टोर रूम हो या फिर मेन गेट हो, जहाँ पर भी आपको लगता है कि चूहा बहुत ज़्यादा आता है, वहाँ पर आप एक ही बॉल्स रख दें। हाँ, बच्चों को ध्यान में रखते हुए। दोस्तों बहुत ही असरदार ये घरेलू तरीका है, खास करके चूहा भगाने के लिए। अगर आप भी चूहों से परेशान हो गए हैं तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ इस video को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों।